हेलो दोस्तों, technicalmahff चैनल में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आज आप लोग को बताने वाला हूं कि अगर आपके TikTok account पे किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम हो, अगर आपका TikTok account freeze हो गया है, क्रैशिंग हो गया है, तो कैसे आप टिकटॉक टीम को Contect कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप कैसे टिकटॉक टीम से Contect कर सकते हैं, मैं आपको बता दूं। कोई भी वेबसाइट, कोई भी ऑफिस हुआ, उसका दो रास्ते होते हैं। जी हाँ दोस्तों, एक इमरजेंसी होता है, एक नॉर्मल होता है। आपको पता होगा 07 टीम को हाल ही में सस्पेंड Account कर दिया गया, अभी भी उनका Account सस्पेंड है, टर्मिनेटेड कर दिया गया है। तो ऐसा क्या हुआ था कि अचानक से कौन रिपोर्ट कर दिया था कि 24 घंटे में टिकटॉक टीम ने एक्शन लेके उनका Account टर्मिनेट कर दिया। तो ऐसा कोई जगह है जहां से हम रिपोर्ट कर सकते हैं, जहां से हम उनको मेल कर सकते हैं, वो तुरंत एक्शन लेंगे। तो आज मैं वही रास्ता आपको बताने वाला हूँ, वहाँ पे जाके आप मेल कर सकते हैं, ना कि मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि आप अपने TikTok account पे जाइए, वहाँ पे आपकी जो प्रॉब्लम है वहाँ सेटिंग में जाइए और वहाँ पे रिपोर्ट करिए। ऐसा कुछ मैं आपको बताने ही वाला नहीं हूँ, आपको अपने TikTok account पे जाना ही नहीं है। आज जो तरीका मैं आपको बताऊंगा वहां से 100% आपको रिप्लाई आएगा, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो सबसे पहले मैं बात कर लेता हूं टिकटॉक पे आपकी प्रॉब्लम क्या है। ज़्यादातर मुझे कमेंट देखने को मिले हैं कि आपके Account फ्रीज हो गया है और आपके Account क्रैशिंग हो गया है। आपको कैसे पता चला कि आपके Account फ्रीज हो गया है? ज़्यादातर क्या होता है, आपके Account पे जब फ्रीज हो जाता है, आपके फ़ैन अचानक से घटने लगते हैं। और क्या होता है, आप कोई भी वीडियो जब अपलोड करते हैं टिकटॉक पे, तो ऐसे में क्या होता है, आपकी वीडियो वायरल नहीं होती है। 100-200 Views आते हैं, लाइक्स भी कम आते हैं, फैंस आने को कोई चांस ही नहीं, एक दो, एक दो फैन आ गए तो आ गए। तो इससे पता चल जाता है कि आपके TikTok account को फ्रीज कर दिया गया है। अब ये फ्रीज क्यों होता है, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि फ्रीज क्यों होता है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कहां से जाके इसे unfreeze कर सकते हैं और कहां से उनसे Contect कर सकते हैं। ये तरीका आपको कोई भी नहीं बताएगा। तो सबसे पहले हम बता दें आपको कि फ्रीज Account क्यों होता है। फ्रीज Account होने के बहुत सारे कारण हैं दोस्तों। जैसे कि अगर आप किसी की वीडियो अपलोड करते हैं तो वो रिपोर्ट कर सकता है, इससे आपकी Account फ्रीज हो सकती है। या फिर आप अगर टिकटॉक की कम्युनिटी गाइडलाइन पढ़ी होगी तो वहाँ पे भी लिखा हुआ है, सेक्सुअल अगर वीडियो आप डालते हैं तो भी आपकी Account फ्रीज कर दिया जाएगा। या फिर नशा हो, या फिर कहीं सुसाइड आप दिखा रहे हैं वीडियो में कि मैं कहीं पहाड़ से गिर रहा हूँ और आपने सैड वीडियो बनाया उस पर Views पाने के लिए, वो भी उस प्रकार की वीडियो भी आप नहीं डाल सकते हैं, ताकि दूसरा कोई अट्रैक्ट ना हो उस तरीके का वीडियो बनाने में। आपने तो एडिट करके बना लिया, दूसरा कोई ये नहीं समझ पाएगा और वो भी वही फॉलो करेगा, उसके बाद कोई एक्सीडेंट हो सकता है। इस प्रकार की वीडियो आप बिल्कुल नहीं बना सकते हैं।
और दूसरी चीज़ ये है दोस्तों, मैं आपको बता दूं, किसी दूसरे का कंटेंट आप यूज़ नहीं कर सकते हैं, इस पर भी आपका Account फ्रीज कर दिया जाता है। जैसे कि मैं आपको बता दूं, अगर यहाँ टिकटॉक पे आपने देखा होगा बहुत सारे सॉन्ग्स हैं, वहाँ से अगर आप टिकटॉक की वीडियो बनाते हैं उस सॉन्ग से तो आपके Account पे कुछ भी नहीं होगा। अगर बाहर से कोई सॉन्ग लेते हैं, अगर 25 सेकंड के नीचे की सॉन्ग्स है, कोई भी डायलॉग हुआ या सॉन्ग हुआ, अगर आप वहाँ से यूज़ करते हैं बाहर से 25 सेकंड के नीचे, तो मुझे लगता है कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। यूट्यूब पे भी यही रूल्स है, मैं इसीलिए आपको बता रहा हूँ। 25 सेकंड के नीचे अगर आप कोई सॉन्ग यूज़ करते हैं तो ठीक है, 25 सेकंड के बाद की अगर कुछ यूज़ किए तो कॉपीराइट स्ट्राइक दे देता है। अब टिकटॉक पे तो स्ट्राइक का कोई ऑप्शन नहीं है, इसलिए वो वहाँ पे फ्रीज कर देते हैं, क्योंकि आपको पता होगा कोई भी कंटेंट आप किसी का यूज़ नहीं कर सकते, वो रीयूज़ में आ जाएगा, कॉपीराइट हो जाएगा। क्योंकि टिकटॉक अब इतनी बड़ी वेबसाइट हो गई है दोस्तों, इतना बड़ा उनका प्लेटफॉर्म बन चुका है कि जो भी वहाँ पे सॉन्ग डालते हैं वो लोग उसको परचेस कर सकते हैं, वो फ्री में नहीं डालते हैं। हर जो भी आप वहाँ पे देखेंगे उनको पेड करना पड़ता है, पैसा देना पड़ता है। कोई भी अपना कंटेंट फ्री में नहीं देगा, सब कुछ उनको पेड करना पड़ता है। कोई ऐड लगाता है तो वहाँ से वो लोग ऐड का पैसा ले भी लेते हैं। तो इस वजह से अगर आप टिकटॉक पे वीडियो बना रहे हैं तो बाहर की वीडियो अगर यूज़ कर रहे हैं, बाहर का सॉन्ग यूज़ कर रहे हैं, तो आप 15 सेकंड की यूज़ करिए ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो। ज़्यादातर आप टिकटॉक पे जो अवेलेबल है उसी पे आप बनाइए, तभी आपका Account सेफ रहेगा। अब चलिए मैं आपको बिना टाइम वेस्ट करते हुए मैं आपको ले चलता हूं और आपको बताता हूं आप उनसे कैसे Contect कर सकते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर वीडियो को आपने लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि मेरी आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए मैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर चलता हूं और आपको बताता हूं कैसे आप उनसे Contect कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं मैं अपने प्ले स्टोर पे आ गया हूँ और यहाँ पे आपको टाइप करना है टिकटॉक। अब यहाँ पे आपको मैं ये नहीं कहने वाला हूँ कि यहाँ से आप मेल करिए बाकी यूट्यूबर की तरीके से। तो यहाँ पे आपको मेल, ईमेल आईडी, फीडबैक मिल जाता है, यहाँ से आप चाहे तो मेल कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको यहाँ से सजेस्ट नहीं करूँगा करने के लिए। आपको सिंपली अपने प्ले स्टोर में टिकटॉक पे डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे जाना, कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। इसके बाद ऊपर आप वेबसाइट देख सकते हैं लिखा हुआ है, वेबसाइट पे क्लिक करना है, जहां से वहां उनका बिजनेस शुरू होता है, जहां से प्रेस वाले उनसे Contect कर सकते हैं, उनका इंस्टाग्राम, ट्विटर सब कुछ वहां से आपको मिल जाएगा। चलिए मैं आपको दिखाता हूं। जैसे ही आप क्लिक करेंगे जैसे क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा आपके सामने। आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे ट्रेंडिंग के बगल में देख सकते हैं 3 डॉट है, आपको इस 3 डॉट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं इनका यहाँ पे इंस्टाग्राम, ट्विटर, फेसबुक, यूट्यूब सब है। और यहाँ पे देख सकते हैं Contect अस, यहाँ पे Contect अस पे क्लिक करना है आपको। इसके बाद जैसे कि आप देख सकते हैं बिजनेस इंक्वायरी, यहाँ पे सारे आपको Email आईडी इनके मिल जाएंगे। जैसे कि देख सकते हैं यूरोप का है, यहाँ पे आप इनसे कुछ भी यहाँ पे ये बिजनेस कर सकते हैं। यहाँ पे हर टाइप का Email आप यहाँ पे सब पे आप मेल कर दीजिए, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। यहाँ नीचे आप देख सकते हैं प्रेस इंक्वायरी, यहाँ पे देख सकते हैं pr@tiktok.com। इस पे जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे दोस्तों आपका सीधे मेल खुल जाएगा। लेकिन अब आपको यहाँ पे एक प्रॉब्लम है कि आपको मेल कैसे करना है। मेल तो आपने इस पे क्लिक किया खुल जाएगा, लेकिन आपको मेल किस प्रकार का करना है वो भी मैं आपको अभी वीडियो में बता दूंगा। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, नहीं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप किसी पे भी क्लिक करके आप इनको मेल कर सकते हैं। उसके बाद मैं नीचे आता हूँ, जैसे कि आपको दिखा दूँ, यहाँ पे देख सकते हैं Instagram, Facebook, Twitter, YouTube. Instagram पे आप क्लिक करेंगे सीधे इनके इंस्टाग्राम प्रोफाइल पे पहुँच जाएंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैं इनके इंस्टाग्राम पे पहुंच गया। अब यहाँ से ट्विटर पे भी जा सकते हैं, फेसबुक पे भी जा सकते हैं और यूट्यूब पे भी जा सकते हैं। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ ये Email का फंडा क्या है, कैसे आपको किस टाइप का आपको मेल करना है।
दोस्तों उनका Email आईडी आपको मिल गया, अब यहाँ से आप उनको मेल करके आप अपने प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन अब आपको यहाँ पे भी एक प्रॉब्लम आएगी कि आपको मेल कैसे करना है, आपका फॉर्मेट क्या होगा। दोस्तों जैसे कि मैं आपको बता दूं कि आप कहीं पे भी जाते हैं, अगर कोई क्राइम भी अगर आप किए हैं तो पुलिस स्टेशन में जाते हैं तो भी आपको एक एप्लीकेशन सबमिट करना होता है और वहाँ पे बढ़िया सा एप्लीकेशन आपको लिखना होता है। उसी तरह आपको भी अपने मेल में बाकायदा एक एप्लीकेशन आपको लिख के उनके पास भेजना है, ना कि आप डायरेक्टली वहाँ पे, आपको हिंदी तो बिल्कुल यूज़ ही नहीं करना है। और मेल में आप डायरेक्टली ये नहीं लिखेंगे my account is suspended या मेरे Account पे फ्रीज क्यों हुआ, ऐसा कुछ भी आपको टाइप नहीं करना। एक्चुअली में दोस्तों होता क्या है, हो सकता है इतनी बड़ा प्लेटफॉर्म, इतना बड़ा टिकटॉक आज पूरे देश पूरी दुनिया में लोग यूज़ कर रहे हैं, इतना बड़ा नेटवर्क उनका हो चुका है, तो क्या आपको लगता होगा कि एक मेल पढ़ने के लिए कोई वहाँ पे बैठा होगा? ऐसा नहीं है दोस्तों, लाखों प्रॉब्लम डेली जाते हैं। तो ऐसे में दोस्तों क्या होता है, हो सकता है उनके पास एक प्रोग्राम सेट किया हो, उन्होंने एक एप्लीकेशन बनाया हो जिसका नाम हो मेल रीडर, Email रीडर। अब आप मेल करते हैं, उसमें प्रोग्राम सेट कर रखा है और यहाँ से लाखों लोग मेल कर रहे हैं, सब जा रहा है। अब उसमें जो प्रोग्राम सेट किया हुआ वो टप से पकड़ लेगा मतलब आप, मेरे कहने का मतलब है ये कि आप उल्टा फुल्टा चीज़ उसमें लिखेंगे वो यहाँ से निकल जाएगा, सीधा डस्टबिन में चला जाएगा, रिजेक्ट हो जाएगा। आपको बढ़िया फॉर्मेट आपको रखना है, बढ़िया सा आपको एप्लीकेशन वहाँ पे भेजना है ताकि जो उनके प्रोग्राम में सेट हो तुरंत आपका एप्लीकेशन पकड़ ले और उसको साइड में कर ले और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। अब याद रखिएगा, जब भी आप मेल करिएगा अपने TikTok account का लिंक वहाँ पे ज़रूर दीजिएगा और अपने टिकटॉक का यूज़र नेम, ना कि प्रोफाइल नेम, यूज़र नेम वहाँ पे आपको ज़रूर डालना है मेल के नीचे। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है, अगर आपको पूछना अगर नहीं कर पा रहे हैं तो आप मुझे Instagram पे मैसेज मुझे कर सकते हैं, ये प्रॉब्लम है, मैं आपको बताऊंगा आपको मेल कैसे करना है, किस तरीके से करना है पूरी डिटेल में। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।